जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास होता जा रहा है, वैसे ही टेक्नोलॉजी हमारे जीवन के लिए समृद्ध बनाती जा रही है। इसके कुछ फ़ायदे होने के साथ कुछ नुकसान भी होते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं Ashik Husain और आप देख रहे हैं आपका मनपसंद चैनल Research news. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे 5G network से हमारे जीवन में बदलाव और इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में। तो आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
वायरलेस फ़ोन के लिए वन जी सबसे पहले जनरेशन थी। ये एनालॉग सिग्नल का इस्तेमाल करता था। इसे 1980 में पेश किया गया। इसकी स्पीड लिमिट 2.4 kbps पर काम करता था। सबसे पहले इसे अमेरिका में पेश किया गया था। फिर 1991 में आई 2G तकनीक। यह जीपीएस पर आधारित था। यह डिजिटल सिग्नल इस्तेमाल करती थी। इसकी स्पीड लिमिट 64 kbps थी। इन फोन से एमएमएस, कैमरा और मेलिंग जैसे सर्विस को शुरू किया गया था। 2000 में आई 3G तकनीक। इसकी स्पीड 7.2 kbps था। इसके जरिए हैवी गेम, बड़ी फाइल्स को ट्रांसफ़र करना और वीडियो कॉलिंग फीचर जैसी सर्विस दी जाने लगी। फिर 2011 में आई 4G तकनीक। इसके जरिए यूजर 100 Mbps की स्पीड का इस्तेमाल कर सकते थे। इसे और भी डिजिटल मोबाइल बनाने में सक्षम कर दिया और और भी डिजिटली जैसे गेम्स, कॉलिंग और भी बेहतर हो गया। 2022 तक लॉन्च हो सकता है 5G। ऐसा माना जा रहा है कि इसकी कनेक्टिविटी और स्पीड में कोई लिमिट नहीं होगा। ये भविष्य की वायरलेस तकनीक होगी। अब बात कर रहे हैं हमारे मेन टॉपिक के बारे में, 5G से फायदे और नुकसान। 5G technology के फायदे, Advantage of 5G technology. इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम किसी भी बड़े साइज के डेटा तुरंत सेकेंडों में अपलोड या डाउनलोड कर पाएंगे। 5G technology traffic capacity और नेटवर्क एफिशिएंसी में 20 जीबी प्रति सेकेंड की स्पीड देने में सक्षम है। 5G तकनीक से एमएम वेव के साथ आप 1 mm की लेंसी पा सकते हैं, जो तुरंत कनेक्शन इस्टेब्लिश करने और नेटवर्क ट्रैफिक को काम करने में मदद करता है। 5G रियल टाइम में ऑगमेंटेड रियलिटी का अनुभव कर सकता है। इसके ऑगमेंट के रियलिटी पर काम करने वाले हार्डवेयर विकास में भी मदद मिलेगी। आने वाले समय में ये तकनीक वीआर, वर्चुअल रियलिटी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के लिए आधार बनते जा रहे हैं। ऑटोमेटिक ड्राइविंग यानी बिना ड्राइवर के कार चलेगी। मोबाइल्स आपसे बातें करेंगे, बिना टच किए आपका डेटा ट्रांसफ़र करेंगे। मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ तक मैन्युफैक्चरिंग के विकास में मदद करने वाला है और साथ ही ऑनलाइन वर्किंग भी होगी। 5G technology से नुकसान, Dis advantage of 5G technology.
5G महंगा होने के कारण आम इंसान इसे नहीं प्रयोग कर पाएगा। एक तो इसके प्रयोग के लिए अपने पास फाइव युक्त मोबाइल होना चाहिए, जो फिलहाल काफ़ी महंगा है। 5G एयरवेज के जरिए हैकर यूजर के डेटा आसानी से हैक कर सकेंगे और पर्सनल इंफॉर्मेशन को भी हैक एक्सेस कर सकेंगे। 5G में रेडिएशन फ्रीक्वेंसी काफ़ी होगी, जो इंसानों का स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकती है। 5G चलाने से शरीर का तापमान बढ़ेगी, साथ ही इसका ज़्यादा यूज करने से पेट का समस्या, आँख का समस्या और दिमाग का समस्या भी हो सकता है। 5G network के बारे में प्रकृति के खिलाफ काफ़ी चिंताजनक बातें बताई है। 5G network से कई किलोमीटर के दायरे तक वेब जाल बनता है, जिसके पंछी और दूसरों जीवों पर बहुत बुरे प्रभाव पड़ेगा। अब तक 5G से हो चुके नुकसान। दुनिया को पूरी तरीके से बदल देने वाला ये 5G अब जीव जंतुओं के लिए खतरा बनता जा रहा है। नीदरलैंड में 5G टेस्टिंग के दौरान अचानक सैकड़ों पंछियां मर गए और इसका प्रभाव बतखों की बेचैनी देखी गई। स्विट्जरलैंड में 5G टेस्टिंग के दौरान गायों की एक झुंड अचानक जमीन पर गिर गई और सारी गायें बेहोश हो गई। 5G तकनीक में इलेक्ट्रोमैग्नेट रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है, जो जीव जंतुओं के लिए खतरा है।
आप लोगों का पता है, इस दुनिया से दिन प्रतिदिन पक्षियाँ गायब होती जा रही है, यानी लोप होती जा रही है। इसका मेन कारण है नेटवर्क। जितने नेटवर्क हमारे हमारे शहर में, हमारे गांव में बढ़ता जा रहा है, उस जगह पर पक्षियाँ गायब होती जा रही है, मरती जा रही है। अगर इसी तरह पक्षियाँ मरती जाएंगी तो हम बीमार के शिकार होते जाएंगे, हमारे दुनिया में बीमारी बढ़ती जाएगी और पक्षियों के कारण जो सुंदरता हमें देखने को मिलती है वो गायब होती जा रही जाएगी। ये तो था दोस्तों 5G network के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। अगले वीडियो हम बात करेंगे भविष्य में आने वाले स्मार्टफोन के बारे में। दोस्तों आप लोगों का जो भी सलाह सुझाव है कमेंट कीजिए और इस चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिए।